सो ये है Premiere Pro का फिफ्थ एपिसोड जिसमें हम बात करने वाले हैं एनिमेशन के बारे में। बेसिकली किसी भी टेक्स्ट को और किसी भी शेप को कैसे आप लिख के बना के एनिमेट कर सकते हो की फ्रेमिंग की हेल्प से Premiere Pro में, जो कि मतलब बहुत सी एक सिंपल सी चीज़ है बट बहुत ही अच्छे अच्छे बहुत ही एडवांस चीज़ें आप क्रिएट कर सकते हो इसकी मदद से। तो सीधा हम आते हैं टाइमलाइन पे और यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप आओगे तो यहाँ पे दिखेगा आपको टी का साइन, इसका मतलब है टेक्स्ट। तो इस पर हम क्लिक करते हैं। अब क्लिक करते ही आप आएंगे प्रोग्राम मॉनिटर पे, यहाँ पे प्रोग्राम पैनल में, तो आपके सामने यहाँ पे टाइप का ऑप्शन आ रहा होगा। मतलब कि देखो कर्सर देखो, पहले हमारा कर्सर था जब हमने दबाया था we, selection tool में हमारा कर्सर ऐसे था। अब जब हम प्रेस करेंगे टी, मतलब टी मतलब शॉर्टकट है ये, टी प्रेस करेंगे तो ये टेक्स्ट आ गया। अब हम यहाँ पे कुछ भी क्लिक करते हैं, क्लिक किया। अब यहाँ पे हम आएंगे कंट्रोल, इफेक्ट कंट्रोल, देखो पैनल साइड में खुल गया और टेक्स्ट के ऊपर यहाँ पे क्लिक है। अब इसको हम यहाँ से क्लिक करके खोल लेंगे ये एरो से, ठीक है। नीचे आ जाएंगे ऑप्शन कई सारे कि फॉन्ट कौन सा लेना है आपको और कलर कौन सा चाहिए। तो बेसिकली कलर हमारे पास, हम क्लिक करेंगे इसके ऊपर और हम लेते हैं हम लेते हैं डार्क ब्लू, ओके कर देंगे। और यहाँ पे क्लिक करके टाइप करेंगे कुछ भी, फॉर एग्जांपल मोशन, ये कोई अलग ही फॉन्ट है। पहली बात तो मुझे फॉन्ट चेंज करने दो एक सेकेंड। हम यहाँ पे क्लिक करके सोर्स टेक्स्ट के नीचे फॉन्ट का ऑप्शन आता है, यहाँ पे हम एक फॉन्ट है ले लेते हैं हेल्वेटिका, नियो हेल्वेटिका। अब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, अब हम टाइप करते हैं मोशन, तो ये हमारा फॉन्ट लिखा हुआ आ गया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस फॉन्ट को एनिमेट करते हैं। कैसे एनिमेट करेंगे, की फ्रेम की हेल्प से। अब देखो जैसे कि आपको कुछ कट करना है तो आप क्लिक करोगे, फॉर एग्जांपल आपको ओ कट करना है तो ओ पे क्लिक किया आपने बैक स्पेस से। नॉर्मली जैसे हम टाइप करते हैं कंप्यूटर पे वैसे ही टाइप करना है। तो यहाँ पे अब आता है मुद्दा कि इसको हम एनिमेट कैसे करें। तो एनिमेट करने के लिए कहाँ जाएंगे आप, इफेक्ट कंट्रोल में। किसी भी इफेक्ट को कंट्रोल करना है तो वो आता है इफेक्ट कंट्रोल, जो कि नाम से ही पता लग रहा है। तो यहाँ पे हम इसको बंद कर देंगे क्लिक करके, यहाँ पे क्लिक करेंगे बंद हो जाएगा। और अब हम आएंगे मोशन, क्योंकि मोशन की हेल्प से ही इसको हम एनिमेट करेंगे, राइट। तो मोशन पे हम क्लिक करते हैं, ये हमने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे हम आएंगे खाली स्पेस में और ये देखो ये ऊपर नीचे होने लग जाएगा ऐसे। तो फॉर एग्जांपल हमको अभी मोशन ग्राफिक को ऊपर से नीचे लेके आना है ऐसे। मैं चाहता हूँ कि जो इसकी एनिमेशन है वीडियो में वो ऊपर से नीचे की तरफ हो, टॉप से बॉटम। तो हम पहले इसको ले जाएंगे टॉप पे और बेसिकली यहाँ टाइम लाइन पे आप देखो कि हमारी जो टेक्स्ट है उसकी लेयर कौन सी है, ये है उसकी लेयर, ये देखो ये है उसकी लेयर। इसको हम बढ़ा देते थोड़ा सा, ये टेक्स्ट की लेयर है हमारे। जैसी देखो जैसी ही जो कर्सर है टाइम लाइन है इसके हटेगी, ये देखो मोशन हट जाएगा। तो ये है हमारा मोशन ग्राफिक का लेयर। अब हम यहाँ से आते हैं वीडियो की स्टार्टिंग में और हम मोशन पे क्लिक करते हैं कि ऊपर रहे और एंड होते होते यहाँ आते आते नीचे हो जाए। तो ऊपर जाते हैं, इसको हम करते हैं मोशन की फ्रेम यहाँ पे पोजीशन पे हम ऐड करते हैं। अब हम यहाँ पे आते हैं एंड पे, और हम पोजीशन को करते हैं नीचे। ये देखो, ये कर दिया हमने नीचे। अब ये एक सिंपल सी क्विक एनिमेशन बन गई। हमारी वीडियो स्टार्ट हो गई, प्ले करते हैं। ये देखो, ये देखो आप, इसे बोलते हैं एनिमेशन की फ्रेमिंग की हेल्प से। बहुत सिंपली क्रिएट हो गया है। यहाँ पे वीडियो में आगे पीछे करोगे, ये हो गया एक मोशन ग्राफिक। तो basically it's a part of motion graphic. हमने टेक्स्ट को यहाँ पे एनिमेट किया है। अभी ये सिंपल मूव कर रहा है, धीरे धीरे ऊपर से नीचे आ रहा है। अब इसके मोशन को भी आप एक अलग फ्रीक्वेंसी, एक अलग स्पीड कम ज़्यादा दे सकते हो। मतलब कि जैसे कि अभी ये एक कांस्टेंट स्पीड पे नीचे आ रहा है, हम इसको ऐसा कर सकते हैं कि ये अचानक से गिरे और यहाँ पे बॉटम पे टच होते से पहले हल्का सा स्लो हो जाए, ऊपर से स्टार्ट हो फास्ट और बॉटम पे टच होने से पहले स्लो हो जाए। तो वो चीज़ की फ्रेमिंग में, डिटेलिंग में आपको हम बताएंगे नेक्स्ट एपिसोड में बेसिकली, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एक अपने आप में लंबा टॉपिक है और वीडियो को ज़्यादा लंबा करते नहीं है। तो हम आते हैं, टेक्स्ट एनिमेट हो गया, ऐसे ही हम लेंगे शेप। कोई भी शेप कैसे लेते हैं, अब आप यहाँ आएंगे, आएंगे यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा होगा साइन रेक्टेंगल का। बेसिकली ये रेक्टेंगल आपको ड्रॉ करना है, तो इस पर आप क्लिक करके रखो, दबा के प्रेस करके, तो आप देखो क्या क्या ड्रॉ कर सकते हो। रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकते हो, सर्कल ड्रॉ कर सकते हो, और यहाँ पे आप पेंटागन यानी पॉलीगन ड्रॉ कर सकते हो। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम ले लेते हैं सर्कल, और यहाँ पे हम देखो ये साइन आ गया प्रोग्राम मॉनिटर पे, और यहाँ पे हम एक सर्कल क्रिएट कर लेते हैं इस तरीके से। तो अभी गाइज यहाँ पे क्या हुआ है देखो, मैंने सर्कल तो बनाया, बट जो सर्कल है यहाँ पे एक लर्निंग है आपके लिए। मैंने जो सर्कल है वो मोशन ग्राफिक जो यहाँ पे ये लेयर है, टेक्स्ट लेयर, इसी के साथ ही बना दिया। मतलब इसी के लेयर के अंदर ही मैंने जो शेप है सर्कल वो मैंने क्रिएट किया है। और देखो इससे क्या हुआ है कि जो एनिमेशन, जो की फ्रेमिंग हमारी मोशन ग्राफिक के ऊपर अप्लाई थी, वही सेम हमारी यहाँ पे सर्कल पे अप्लाई हो चुकी है। मैं आपको दिखाता हूँ प्ले करके, देखो आप, ये देखो आप, वही सेम एनिमेशन यहाँ पे अप्लाई हो चुकी है। ये एक मेरी मिस्टेक थी, बट हाँ इस मिस्टेक से भी आपने एक चीज़ सीख ली कि उसके अंदर आप बनाते हो अगर सेम लेयर के अंदर, तो जो सेम चीज़ें अप्लाई होती हैं की फ्रेमिंग उसी के ऊपर अप्लाई हो जाएंगी। तो यहाँ पे देखो कैसे एनिमेट हो गया। सो बेसिकली हम बताते हैं कि अलग से कैसे करना है आपको। तो हम यहाँ पे मोशन ग्राफिक को कर देते हैं डिलीट, और यहाँ पे हम एक शेप लेते हैं अलग से, उसको हम ड्रॉ करते हैं सर्कल, अगेन शेप ड्रॉ करते हैं। यहाँ देखो ग्राफिक लिखा हुआ आ गया, मतलब ये ग्राफिक की एक लेयर आ गई है। अब इसको कैसे हम एनिमेट करेंगे, सेम चीज़ मोशन पे आप आओगे, पोजीशन पे क्लिक करोगे, और जैसे कि वीडियो में आगे बढ़ोगे और इसको करोगे, आगे ऐसे, तो नॉर्मल एक एनिमेशन क्रिएट हो गई। देखो आप सिंपल। अब इस एनिमेशन को आपको स्मूथ करना है, किसी भी एनिमेशन को आपको स्मूथ करना है तो आप सिंपल एक काम करो, आप की फ्रेम पे आओ, इसको करो आप टेम्पोरल और यहाँ पे आप कर दो ईजी आउट और यहाँ पे आप कर दो टेम्पोरल ईजी इन। तो इससे क्या होगा, एक आपका जो मोशन है ना वो स्मूथ हो जाएगा। देखो आप, अब ये स्मूथ क्या हुआ ना कि पहले ये बहुत जर्की फील हो रहा था, अब ये अपने पॉइंट से धीरे धीरे स्टार्ट होगा, फिर बीच में इसकी स्पीड बढ़ेगी हल्की सी, और फिर ये अपने एंड पोजीशन पे पहुंचते पहुंचते स्लो हो जाएगा। तो ये एक स्मूथनेस क्रिएट करता है, ईजी इन ईजी आउट। ये देखो आप कैसे स्मूथ तरीके से पहुंचते पहुंचते ही पहुंच गया। तो बेसिकली इस तरीके से की फ्रेमिंग में बहुत कुछ होता है। नेक्स्ट एपिसोड पूरा हम करने वाले हैं की फ्रेमिंग के ऊपर, कैसे की फ्रेमिंग की हेल्प से बहुत अच्छे एनिमेशंस क्रिएट होते हैं। तो की फ्रेमिंग के ऊपर एक पूरी अच्छी खासी वीडियो लाएंगे, दस बारह बारह मिनट की जो भी वीडियो बनती है। तो बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट एपिसोड में। और मेरे ख्याल से आपने टेक्स्ट के बारे में कैसे एनिमेट करते हैं और कैसे उसको शेप को एनिमेट करते हैं, आपने बेसिक तो सीख ही लिया होगा। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।